बॉल्यूट सिल्व स्क्रीन प्रिसेंटिंग दमोगन इस कहाने की शुरुवात में हम एक लैब को दिखाया जाता है जो शहर से बहुत दूर होती है ये पूरी तरह से अलग थलग जगा है जहां पर कोई भी आम इंसान नहीं आता और ये लैब होती है सेंसेट कमपनी की ये कमपनी जैनेटिक एंजिनिरिंग करती है यानि कि ये हुमेंस के डियने में चेंज करके नए इनसानों को बनाती है और अपने इन्हीं एक्सपेरिमेंट्स के चलते ये एक डियने में फेर बदल करके एक इनसान को बनाते हैं दरसल ये उसमें नैनो टेक्नलोजी का इस्तिमाल करते हैं जिससे डियने के अंदर ये नर्वस सिस्टम में ऐसे फिर बदल करते हैं कि आने वाला इनसान यानि कि जिस भी इनसान को ये बनाएंगे वो इनके हिसाब से ही चलेगा और अब अपने इस एक्सपेरिमेंट के चलते ही एक इनसान को बना देते हैं लेकिन इनका एक्सपेरिमेंट पूरी तरह से फेल होता है जो बच्चा इन्होंने बनाया होता है वो सर्वाइव नहीं कर पाता इसके बाद ये एक बार फिर से कोशिश करते हैं और इस बार बच्चा सर्वाइव कर जाता है लेकिन उसका दिमाग चेक करने पर इन्हें पता चलता है कि जिस तरह से इनसान को ह्यूमन को बनाना चाते थे इस बच्चे का दिमाग वैसा नहीं है इसलिए इन्हें इस बच्चे को मारना पड़ता है ये हार नहीं मानते और लगातर कोशिश करते रहते हैं और अब ये एक और बच्चे को बनाते हैं और इस बार इनका एक्सपेरिमेंट पूरी तरह से कामियाब होता है जिस तरह के सब्जेक्ट को जिस तरह के बच्चे को बनाना चाते थे यहूबा हूव वैसे ही होता है धरसल यह एक लड़की है और इसका नाम रखा जाता है मौरगन मौरगन के अंदर बह Tampa के अंदर बहुत सारी خاص बाते होती है हो अपने शरीर को जल्ट से जल्द हील कर सकती है उसका दिमाग भी बहुत तेज होता है उसके अंदर उस सारी खूबिया होती है जो इनसानों के अंदर इस वक्त नहीं है यानि बिमारी से लड़ने की ताकत, अपनी बाड़ी को हील करने की ताकत और साथ ही बहुत तेज दिमाग लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि इसके अंदर वो चीज नहीं है जो इनसानों के अंदर है यानि की आत्मा जो एक इनसान को इनसान बनाती है अब जैसे जैसे वक्त बीटता है यहां पर जितने भी डॉक्टर जितने भी वेग्यानिक होते है वो सब के सब मौगन से बहुत क्लोज हो जाते है यह सब उसे अपनी बेटी मानते है यहीं पर एक और डॉक्टर होती है जिसका नाम एमी है एमी सबसे ज़्यादा मौगन से प्यार करती है साथ ही वो उसके साथ बहुत सारा वक्त बिताती है वो हमेशा उसे लैब से बाहर ले जाती है ताकि उसे अच्छा लगी उसे ऐसा ना लगे कि उसे यहां पर कैद किया गया है और मौगन को भी एमी के साथ बहुत अच्छा लगता है और इसी तरह से सब कुछ अच्छा चलता रहता है अब धीरी धीरी मौगन और भी बड़ी हो जाती है और एक दिन एमी जब उसे अपने साथ जंगल में ले जाती है तो मौगन देखती है कि वहाँ पर एक ही रन है जो बहुत ज़्यादा जखमी है वो तड़प रहा होता है मौगन उसके पास जाती है और उसे मार देती है जो देखकर एमी को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता उसे बहुत दुख होता है क्योंकि जब इन्होंने मौगन का डियने बनाया था तो उसमें ये चीज़े खास तोर पर डाली गई थी कि कभी भी वो किसी इनसान या जीव को नहीं मारेगी लेकिन अब उसने एक जीव को मार दिया है में के साथ के डॉक्टर्स को जब भी बात पता चलती है तो उतै करते हैं कि अब मौगन को भार नहीं जाने दिया जाएगा क्योंकि अब इन्हें अपने एक्सपेरिमेंट पर डाउट है इन्हें नहीं पता कि मौगन कितनी खतरनाक है इसलिए उसे एक कमरे में बंद कर दिया जाता है साथ ही अब इन्हें अपनी सीनियर टीम को भी जवाब देना होगा क्योंकि जो भी ये काम यहां पर करते हैं वो सब की रिपोर्ट ये कमपनी को देते हैं वही मौगन जिसे हमेशा भार घूमना भार जाना बहुत पसंद था अब उसे एक कमरे के अंदर कैद कर दिया गया है उसे बिलकुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता उसके पास एक थेरेपिस्ट आती है और जब मौगन से सवाल जवाब करती है तो मौगन अपना दिमागी संतुलन खो बैठती है और उसके उपर हमला कर देती है वो उसके आँखों जखमी कर देती है पर यहां पर जितने भी डॉक्टर से और सब के सब मौगन से बहुत प्यार करते है वो जानते हैं कि मौगन के अंदर इंसानी जजबात है और कभी कभी इंसान अपने जजबातों पर काबू नहीं कर पाते पर सब के मन के कोने में एक और बात आ चुकी यही हो सकता है कि उनसे DNA बनाने में गलती हो गई हो यानि कि मौगन भी एक फेल एक्सपेरिमेंट हो लेकिन यहाँ पर जित्रे भी लोग होते हैं वो सब के सब मौगन को अपनी बेटी समझते हैं इसलिए वो इस सब्जेक्ट को यानि कि मौगन को मारने के बारे में सोच भी लेकिन जब ये बात कमपनी को पता चलती है तो कमपनी यहाँ पर एक और डॉक्टर को भेज़ती है जिसका नाम डॉक्टर ली होता है ली बहुत जादा स्ट्रिक्ट होती है उसको देखकर लगता है कि उसके अंदर किसी भी सब्चेक्ट के लिए कोई भी इमोशन्स नही है वो सबसे सवाल पूछती है और सवाल पूछने के बाद उसे समझ में आ जाता है कि यहाँ लैब में जितने भी लोग हैं वो सब के सब मौगन से बहुत प्यार करते हैं वो उस थेरेपिस्ट के पास भी जाती है जिसके ओपर मौगन ने हमला किया था वो भी मौगन से बहु कोई गलती नहीं है। शायद हो मेरी किसी बात से हर्ट हो गई हो लेकिन लीज जानती है कि यहां पर कोई ना कोई गड़बर है। इसलिए वो यहां पर एक साइकोलजिस्ट को बहुत हैं और ये साइकोलजिस्ट तै करता है कि वो मौगन से बात करेगा। जिसकी बाद एक कीविन की अंदर डॉक्टर के सामने मॉगन को बिठाया जाता है और अब डॉक्टर उससे सवाल जवाब करना शुरू कर देता है मॉगन कहती है कि जिस थेरेपिस्ट के उपर मैंने हमला किया था इस बात का मुझे बहुत दुख है मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था साइकॉलोजिस्स उससे कई सारे सवाल पूसता है जिनका मॉगन बहुत समस्दारी से जवाब भी देती है लेकिन साइकॉलोजिस्स जानता है कि ये सब इतना आसान नहीं है जितना आसान दिख रहा है और इसलिए मौगन से ऐसे सवाल पूँसता है जिससे उसे गुसा है वो उसकी पेशिंस को चेक कर रहा होता है और कई बार प्रोवक करने के बाद मौगन को गुसा आजाता है वो साइकॉलिजिस्ट के उपर हमला कर देती, वो उसके गले को जखमी कर देती है अब यहाँ पर बाकी डॉक्टर्स उसे बेहोश कर देते हैं जिसके बाद ली इस नतीजे पर पहुंसती है कि मौगन इनसानों के लिए एक बहुत बड़ा खत्रा बन सकती है ये पूरी तरह से एक फेल एक्सपेरिमेंट है इसलिए मौगन को खत्म करना होगा मौगन जब होश में आती तो देखती है कि उसको बांदा गया है उसके आस पास वही सारे डॉक्टर्स है जिन्होंने उसे बनाया था जिन्होंने बचपन से उसे पाला था और ये सब के सब अब भी मौगन से बहुत प्यार करते हैं यह नहीं चाहते हैं कि मौगन को मारा जाए लेकिन कमपनी की तरफ से इन्हें अब ओर्डर्स मिले हैं इसलिए मौगन को इन्हें मारना होगा और यहां पर जो डॉक्टर डी होते हैं वो ऐसा नहीं करना चाहते हैं वो कहते हैं कि मैं तुम्हारा साथ नहीं दूँगा ली डॉक्टर डी को समझाने की कोशिश करती है जिसमें उन दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स होना शुरू हो जाते हैं और तब ही सारे डॉक्टरस मिलकर ली को भियोश करके उसी कमरे में बंग कर देते हैं जहां पर मौरगन को रखा गया था यानि कि ये मौगन को नहीं मारना चाते हैं डॉक्टर डी मौगन को खोलते हैं और उसे होश में लाते हैं और जब वो होश में आती है तो वो सबसे पहले डॉक्टर डी के उपर हमला करती हैं और उन्हें मार देती है दरसल उसे पता चल चुका था कि सब के सब उसे मारना चाहते हैं उसने कई बार कहा था कि मुझे छोड़ दू पर इसके बावजूद उसे बेहोश कर दिया गया था और अब वो इन सब से बदला लेना चाहती सीलियो एक एक करके सब को मार देती है सिवाए एमी के क्योंकि डॉक्टर एमी हमेशा उसे बाहर ले जाये करती थी उसी ने बच्पन से सबसे ज़्यादा उसके साथ वक्त बिताय था इसलियो डॉक्टर एमी को अपनी मॉम समझती है मौगन डॉक्टर एमी के पास जाती है उनसे कहती है कि मैं एक बार फिर से उसी जगा पर जाना चाहती हूँ जहां हम हमेशा बच्पन में जाये करते थे यानि कि जील के पास एमी पूरी तरह से डरी हुई होती है उसे भी यकीन हो चुका है कि मौगन एक फेल एक्सपेरिमेंट था उसे अब खत्म करना चाहिए उस का अब एकी मकसद है कि वो किसी भी तरह से मौगन को खत्म कर दे वो अपने आपको आजाद कर लेती है और उस जगा पहुंच जाती है जहां पर मौगन है मौगन और ली के बीच में एक भयानक फाइट होती है जहां आम देखते हैं कि ली के अंदर भी उसी तरह की पावर् उसकी स्पीड को मیچ कर पा रही होती है पर मौगन ली को जखमी कर देती है इससे पहले कि वो यहां से निकलती ली एक बार फिर से उसके सामने आ जाती है और जिल में इन दोनों की बीच में जब फाइट होती है तो ली पानी में मौगन को मार देती है और साथ यो डॉक्ट वोई हमें सेंसेक कमपनी को दिखाया जाता है जिसका ये प्रोजेक्ट था कमपनी की दो बड़ी डिरेक्टर सापस में बात कर रहे होते हैं कि मॉर्गन यानि कि हमारा जो एक्सपेरिमेंट L9 था वो पूरी तरह से फेल हो गया लेकिन हमारा एक्सपेरिमेंट नमबर L4 वो पूरी तरह से पास हुआ और यहां पर हमें समझ में आ जाता है कि ली भी कोई इनसान नहीं थी बलकि वो भी इसी कमपनी का एक एक्सपेरिमेंट थी जो पूरी तरह से पास हुआ दरसल उसके अंदर सारी सोल्जर्स वाले एबिलिटीज डाली गई थी जो अपनी रक्षा के लिए इनसानों की रक्षा के लिए बनाई गई थी इसी लिए कमपनी तेह करती है कि वो एल फोर यानी की ली जैसे और भी सोल्जर्स बनाएगी ताकि इस दुनिया को खत्रे से बचाय जा सके इसी के साथ ये फिल्म ये कहानी यही पर खत्म हो जाती है ये फिल्म साल 2016 में रिलीज हुई थी आयम टीवी पर इसकी रेटिंग है 5.8 उमीद करते हैं कि ये गहानी आपको पसंद आई होगी